अर्चू आई छोड़ो क्या कर रहे हो सुबा सुबा छोड़ो भी क्या यार शादी के एक साल भी नहीं हुए और तुम छोड़ने की बात कर रही हो तुम सुबा सुबा ही शुरू हो जाते हो बाबा प्यार के लिए सुबह क्या और शाम क्या मुझे खाना भी बनाना है अच्छा अर्चू ये बहुत बुरी बात है यार जब भी मैं मुझे जाना भी है बाबा आज तो संडे है आज कहां जाना है आज तो हॉलिडे है तुम्हें क्या, मुझे गाइनकोलोजिस्ट के पास जाना है, दस बजे की आपॉइन्मेंट है, तुम्हें तो जाना नहीं है मेरे साथ यार बाबा मुझे ना एक प्रोजेक्ट सम्मिट करना है, और वेसे भी डॉक्टर ने क्या बोला रिपोर्ट आने के बाद ट्रीटमेंट शुरू होगी यार एक तो ममी ने ना कॉल करके तंग कर दिया है, और तो ममी का फोन क्यों नहीं उठा थी वही बाते बच्चा बच्चा बच्चा, बच्चा मैं क्या मार्केट से लेका रहा हूँ यार अर्चू प्लीज ये बात का बतंगड मत बनाओ, आज नहीं तो कल बच्चा हो ही जाएगा यार बबू ट्रीटमेंट तो चली रहा है ना यार अर्चू, ट्रीटमेंट तो यही बात तुम अपनी मा को क्यों नहीं समझाती, उनको ऐसा लगता है कि कमी मुझ में है अर्चू, देखो ना कमी तुम में है ना मुझ में है, बाबू थोड़े से कॉम्प्लिकेशन्स हैं, आज नहीं तो कल दूर हो जाएगे, और फिर बच्चा हो जाएगा देखो, देखो, बच्चा तो मैं अभी चाती हूँ, अच्छा, सुनो मैंने खाना बना के रख दिया है, तुम खाना खा लेना, और शायद मुझे थोड़ा टाइम लगे आने में, कुछ टेस्ट बागी है, ओके मैम साब, ठीजो, वाव, अरे अमृता तुम, ऐसे आचानक, हाँ, सोचा आपको सर्प्राइज देदू, वाव, वाट इस सर्प्राइज, विसे दीदी का है, अरे वो तो बाहर है, ओ नो, मैं तो उनको सर्प्राइज देने की मूड में थी, अरे कोई बात नहीं, तुम बैढ़ो, अरे मैं बैग ले लेता हूँ, वैसे क्या लोगी, चाए, क्या जीजू, आप भी बुढ़ो की तरह चाए कॉफी पूछ रहें, वाइन नहीं है क्या, वाइन, अरे मुझे पता होता ना कि तुम वाइन पीती हो, तो पहले से लागे रखता, वैसे एक बात तो है, तुम वीडियो कॉल में बिल्कुल बच्ची लगती हो, लेकिन सामने से बहुत बड़ी लगती हो, अठारा साल की हो गई हूँ, पूरी एडल्ट, हाँ, वो तो दिख रही हो, वैसे आइटम लग रही हूँ न, इसमें कोई शक, देखो जीजू, रात में मुझे दीदी समझ के कहीं पेल मत देना हाँ, अरे यार तुम इतनी बिंदास हो, आज यूश्वल, वैसे ये दीदी कहां गई, तुमारी दीदी गाइनेकोलोजिस्ट के पास गई है, कोई खुशकबरी है, अरे ना बाबा, खुशकबरी नहीं है, इसी लिए तो, क्या जीजू, आप जोर नहीं लगाते हैं क्या, वाइगरा लीजिए और लग जाए काम पर, यहर, तुम कुछ भी बोलती हो, जीजू, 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 सौरी जीजू, आप गुस्सा हो गए, मैंने चोटा सा मज़ाग किया, वैसे आपके मर्दानगी पर मुझे कोई शक नहीं, आप तो गबरू जवान हो, मैं फ्रेश हो क्या आती हूँ, जीजू, मैं एक हफता रूखेंगे, मेरी मज़ाग की आदा डाल लो, अरे, एक दम बिलकुल पागल लड़की है, हाँ, अरे, शर्मा जी, अरे, दूसरी फाइल पहुँच जाएगी, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, जीजू, एक मिड़ा, देखो, शर्मा जी, क्या है न, मेरी साली आई भी है, हाँ, ठीक है, शर्मा जी, मैं बाद में बात करता हूँ, बोलो, ये टेस्ट वेस्ट से कुछ नहीं होने वाला, मेरी बात मानो आप, एक हपते के लिए, दोनों हानुमून के लिए, फिर से चले जाओ आप, देखो, काम होता है कि न, हाँ, तुमारे जैसे चार-पांच लोग और हो जाए न, तो ये जो गाइनकोलोजिस्ट है न, ये इनकी दुकानी बंद हो जाएगी, और टूरिस्ट और होटे वालो का चल जाए, ये तुमने सही कहा, वैसे एक बात बताओ, तुमारा कॉलेज कैसा चल रहा है, अच्छा ह तुम्हें किस टाइब का रड़का चाहिए, आप जैसा, अरी, जीजु संभालो, वैसे ही सच कहूं तो जब आप दीदी को पहली बार देखने आये थे, तो मुझे ऐसा लगा, दीदी के बदले मैं आप से शादी कर लो, अगर तुम हा करती, तुम्हें भी कर लेता, सच मे सची, मुच्ची, वैसे अभी भी मौका है, किस बात का, मुझसे शादी करने का, मतला तुम ही ये बोल रही हो कि तुम्हारी दीदी को डिवोस दे दूँ, अरी, नही, नहीं, दीदी को आप बीवी बना के रखो, मुझे सीक्रेट बीवी बना के रखो, ये सीक्रेट बीव ये तो बिल्कुल फ्लॉप आइडिया है कैसे? अगर तुम्हारी दीदी को पता चल गया है ना तो ना बचेगी साली ना बचेगी घरवाली समझ में आया? अरे शर्मा जी मैंने आपको फाइल वेज दी है आपके टेबल पर रख दी है एक बार चेक कर लीजिये क्या छोटी छोटी बातों के लिए आप कॉल करतें और वैसे मैंने आपको बोला था ना कि वो जो दूसरा क्लाइन्ट है nा भो बहुत परिषर्ण करता है नहीं नहीं मैंने तो मेल करदिया इस हैसर को हाँ ठीक है ठीक है एक काम कीजिएगा मैं कुछ टाइम के बाद आपको कॉल करता हूँ फिर बात करते हैं ओके तो आ गई तुम अच्छा डॉक्टर ने क्या बोला कुछ नहीं कुछ टेस्ट करवाए हैं रिपोर्ट आने के बाद ही ट्रेट्मेंट शुरू होगी अंदर कौन है तुमारी बहन कौन अम्रता तो और कौन अचाना मैं तो सब जगह अचानक ही आ जाती हूँ माने तु कुछ बताया नहीं क्योंकि मां को ही नहीं बता मैं आपी फोन करके बताती हूँ कि मैं तुमारी घर पर हूँ अम्मू ऐसे बिना बताए घर से बाहर नहीं जाते, अब तुम बड़ी हो गई हो और बहार अच्छे लोग नहीं होते अरे तुम हा तो करो, अभी वकील को बुला कर तुमारी बहन को डायवोस देता हूँ तुम इसको समझाने की वज़ा सर पे चड़ा रहे हो बाबा नहरास क्यों हो रही हो, अभी वो नादान है, कुछ दिनों में समझदार हो जाएगी अभी तो वो कॉलेज जाना शुरू की है, अब थोड़ी बहुत उसको आजादी दो न मैं घर से क्या निकल गई, तुम तो अपनी मनमरजी करने लगी, ना तो तुम्हें कोई रोकने वाला है, ना कोई टोकने वाला, तुम तो पूरी आजाद हो गई तीरी, मैंने तुम्हारे लिए लसी बनाई है, लसी पियो और थंडी हो जाओ, मैं आभी लाती हूँ बाबा तुम्हारी बहन है, तुम समझो, में साब स्वारी, मैं बरतन धो क्या ता हूँ अर्चू बेबी अर्चू बाबा ये क्या नाइटी पेन के गुम रही हो, फिर जे मुड़ बन गया है, हाँ तो फिर ओफिस नहीं जाना है, नहीं तब यह ठीक नहीं है तो डॉक्टर के पास जाकर आओ, डॉक्टर के पास जाकर मैं तंग आ गई हूँ अरे बाबा तुम होसला रखो, सब ठीक हो जाएगा, तुम गाइनेकोलोजिस्ट के पास गई थी ना, मैं शाम को आता हूँ, फिर हम अच्छे रेस्टोरेंट में जाके खाना खाकर आते हैं, ठीक है, अब मुझे लेट हो रहा है, मैं निकलता हूँ चलो, ख्याल रखो हाँ, चलो, बाए क्या प्रोग्राम है आज का? यार आज तुमने फिर शाडिस्त्री नहीं किये, और आफिस जाने का प्रोग्राम है और क्या? क्या आप दोनों मुझे घर पे अकेला छोड़के जा रहे हो? क्यूँ? तुम्हारा फोन तुम्हारे पास होगा, अपने दोस्तों को तंकरते रहना? चीजू, मैं भी आती हूँ आपके साथ आपके ओफिस में अच्छा, मेरे ओफिस में आके मेरे कॉलीग के सामने मेरा मजाक बनाना है नहीं, आपके बॉस को पटाऊंगी और आपको प्रमोशन दिलाऊंगी नो थैंक्स, ये सर्विस ना आपनी बहन को देना हलो, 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 हाँ, क्या रिपोर्ट आई है, सब कुछ ठीक तो है न, हाँ, ठीक है मैं अपने हस्बेंट से जल्द से जल्द बात करके बताती हूँ, जी क्या हुआ, डॉक्टर का फोन था, बोल रहे थे कि घर्व में, घर्व की थैली में कुछ प्रॉब्लम है एक छोटा सा ओपरेशन करना पड़ेगा, दो-तिन दिन अस्पताल में ही रहना होगा हाँ, तो कब करवाना है ओपरेशन? जल से जल हाँ, तो एक काम करते हैं, कल के कल तुम डॉक्टर से एपोइंटमेंट ले लो और कली के गल ओपरेशन करवा लेते हैं, मैं दो-तिन दिन मैनेज कर लूँगा हाँ, दीदी, चिंता मत करो, मैं यहाँ सब सम्हाल लूँगी अब बेज़ी जग अपना आपरेशन करवा लो हालो हाँ, राकेश अरे यार, वो अरचना का आपरेशन हो गया है तो दो-तिन दिन लगेंगी तो मैं दो-तिन दिन नहीं आपाँँगा, तुम सम्हाल लेना हाँ, ठीके ठीके, रख बाई क्या हुआ कैसी है दीदी की तब्यद ठीक है कोई मेजर ओपरेशन नहीं है डॉक्टर ने कहा फॉइबरेट बढ़ गया है तो उसको काट के निकालना पड़ेगा तो ओपरेशन हो गया है सब कुछ ठीक है लेकिन ये नाइटी तो अरचना की है हाँ वो मैं शौट पैंट लेकर आये थी तो इसलिए मैंने ये पहन लिया क्यों अच्छी नहीं लग रही हो क्या नहीं नहीं बहुत अच्छी लग रही हो एक नंबर ठीक है चलो खाना खाते हैं ठीक है अरे अमरिता निकलो ना बाबा मुझे लेट हो रहा है आफिस के लिए अरे जल्दी करो यार हलो हाँ चुबे भी अरे नहीं यार अभी भी घर पे ही हूँ ये अमरिता कबसे ना रही है ये निकलेगी तभी मैं आफिस के लिए निकलूँगा ना हाँ ने ने बाबा मैं भी नहीं आ पाऊंगा मैं शाम काऊंगा हलो अमरिता अरे अचानक क्यों कॉल किया क्या अचा मिलना है ठीक है मैं आता हूँ क्या मैं आता हूँ प्रप्राइब झांग मेल झांग मेल झांग सुर्पर कर दो है तुम प्रेग्नेंट हो, तुमने प्रीकॉशन क्यों नहीं लिया, देखो, हम अभी भी ये अवोशन करवा सकते हैं, मगर मैं नहीं करना चाहती, अरे यार, तुम पागल हो क्या, अरे तुम्हारी दीदी को पता चल गया तो, अरे दीदी को छोड़ो, जब सारी दुनिया को पता चलेगा तब, गरशा भोगा, पता है, कुछ भी हो, मैं अपना बच्चा नहीं गिराऊंगी, तुम मुझे ब्लैकमील कर रही हो, तुम मुझे अच्छी तरह से जानती हो, जैसा तुम चाहती हो, वह मैं बिल्कुल नहीं करूँगा, मैं सीक्रेट वाइफ बनके रहूंगी बिना शादी के, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या जब तुम्हारा पेट बहार आएगा तो सारा के सारा सीग्रेट खत्म हो जाएगा और जब तुमसे दुनिया पूछेगी किसका बच्चा है किसका बच्चा है तो बताते रहना और क्या जवाद होगी देखो बच्पना मत करो बच्चे को गिरा देते हैं आखिर उमर ही क्या है तुम्हारी मैं शहर से दूर रहूँगी बच्चे को जनम दूँगी मैं कभी भी यहां पर मुझ नहीं दिखाऊंगी मैं आप से दूर रहूँगी देखो यार तुम समझ नहीं रही हो, ये राजाओं महराजाओं का जमाना नहीं है, जब एक राजा 20-20 रानिया रखता था देखो, सिर्फ एक ही दिन की बात है, अबोशन करवा लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम नहीं जानते मैं कितनी दुखी हूँ, मैं कितनी परिशान हूँ, मैं आप पे कोई आच नहीं आने दूँगी ठीक है, तुम्हें जो करना है तुम करो, जो मुझे करना है मैं करूँगा क्या बात है, आज तुम टेंशन में लग रहे हो, रेस्टरेंट जाना भी कैंसल कर दिया अरे कुछ नहीं यार, एक प्रोजेट को लेकर कुछ कॉम्प्लिकेशन्स हैं, बस उसी चक्कर में दिमाग खराब हुआ बैठा है मुझे तुम से कुछ बात करनी थी, मगर ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग कल बात करते हैं, जब तुम टेंशन फ्री होगे मैं सोने जाती हूँ, तुम जल्दी आ जाना ठीक है नहीं यह अमृता का कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा वरना मेरे इज़त का जनाजा निकाला जाएगा, नहीं और पुलिस मुझे अंदर डालेगी, वाला, नहीं यार, हर्चना को क्या मूदी खाँगा और यह परिवार, ओफिस वाले, समाज, रिष्टेदार, नहीं अगर अमृता नहीं मानी, तो जबरदस्ती उसका बोशन करवाना होगा अगर यह सलस जबरदस्ती कैसे करूँ हाँ, एक ही रास्ता है, कुछ प्लान करके, अमृता को खत्म करना होगा हाँ, यह यह रास्ता है हलो, हाँ मा बोलो, अरे मा अरचना सो रही है मा उसकी त्वियत थोड़ी खराब है यार मा अभी आप वाफस शुरू मत कर देना मा, अरचना को अगर बच्चा नहीं हुआ तो किसी बच्चे को गोद ले लेंगे और क्या कहूं मा, देख मा हर तरीके का इलाज करवा लिया अब बस यही एक रास्ता है यार मा, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करती अरे, कहा नहीं गया, किसके पास नहीं गया यहाँ जितने टांतरीक ढोगी बाबा हैं सबके पास जा चुका हूँ अब कोई लाज नहीं बचा है यार मा, यह खुद का खुद का खुद का खुद का खुद का चलता रहेगा मा, मा देखो, मैं अभी बहुत टेंशन में हूँ, मैं तुम से बाद में बात करता हूँ अगर अमृता के बदले अर्चना को मा डालू तो अर्चना मुझे बच्चा तो नहीं दे सकती और अमृता के पेट में मेरा बच्चा है मेरा वारिश अर्चना के मरने के बाद अमृता से शाधी करूँगा अर्चना के बात के बाद के बाद करूँगा चलो अर्चू, मैं चलता हूँ जी, अच्छे सुनो, अगर आफिस के लिए तुम तयार हो गए तो प्लीज मेरा एक काम करोगे ओ, अमरिता को गायब हुए एक हपता हो गया है उसका एक हपते से कुछ भी पता नहीं चल रहा है पता नहीं कैसी है, किस हाल में है मैंने उसको कितनी बार मना किया है कि कभी घर से अकेली मत जाना लेकिन उसने मेरी एक बात नहीं मानी मुझे बहुत डर लग रहा है डॉन्ड वारियो अर्चू, मैंने पुली स्टेशन में बात कर लिया है उन्होंने बोला है खोज रहे हैं जैसे अमरुता मिलेगी वो हमें बता देंगे टेंशन मतलो अरे इंस्पेक्टर साब हाप मैं पुली स्टेशन ही आ रहा है था वो अमृता का कुछ पता चला कहां है वो अमृता वा तीरी अ मो मूं हम लो आहरे आ हम लो कोशिश के जुर्म में गिरफ़तार करता हूँ। तुमने इन पर जान लेवा हमला किया। इसकी वज़ा से ये एक हफ्ते तक हॉस्पलाइज रही और इनका मिस्क्रेज हुआ है, समझे। क्या बात कर रहे हैं आप, मिस्क्रेज हुआ है। जी, राजीव के आपकी बहन के साथ नाजाएज संबन थे। इसकी वज़ा से ये प्रेगनेंट हुई और इन्होंने आपकी बहन को जान से मारने की कोशिश की समझी। बदा, बदा, धरसल बात ऐसी है, उस रात मैं अर्चना को मारने गया। और मैं अर्चना को मारने ही वाला था। फिर मैंने टेबल पर देखा अर्चना की मेडिकल रिपोर्ट और इस रिपोर्ट में देखा अर्चना प्रेगनेंट थी। अब मेरे पास दो च्वाइस थी। मैंने फैसला किया कि मैं अर्चना को नहीं मारूँगा। और मैं मारूँगा अमरता को। अमरता की किस्मत अच्छी थी कि वो बच गई। और मेरी किस्मत खराब थी कि मैं फस गया। मिस्टर राजीव मैं तुम्हें कतल की साजिश और एक लड़की को गुमराह करने के जुर्म में गरफ्तार करता हूँ। चनाप। क्टार करता हूँ करते ला राजीव मैं तुम्हें झालं करता हूँ।